एपिसोड के शुरुआत होती है यहां से एक मिनट यहां तो सरीना ने एश को पोकीमोन की कौर न्यू वीडियो में आप सभी कर स्वावगत है और आज हम बात करने वाले हैं पोकीमोन जर्नीस के एपिसोड 103 के वारे में और यह एपिसोड बहुत ज़्यादा कमाल का है और साथ ही में इस एपिसोड में काफी कुछ हुआ है सो अब ज़्यादा बात नहीं करते हैं और करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट एपिसोड की शुरुआत होती है कैलूस रिजन से जहां पर आश मिलने वाला तक क्लैमेंट और बॉनी से और यहां पर उनका एक छोटा सा फ्लैश बेक दिखाये जाता है और गोगुछ पोकीमोन को पकड़नी के लिए कैलूस रिजन में जाता है तभी वो टीवी पे देख दूआ की शुरुआ है कि डरैसमा का मैच उसके साथ होने वाला है और उसको इसके बारे में पता भी नहीं था वहट ड़ा है कब आश बैटल करेगा मोग देखने के लिए और यहां पर go डायरेक्ड सरॉकी को पकड़ने का ट्राइब करता है और च्श पर्रॉक प्रोकीına भ और गो को ये चीज कितने लोग बता चुके हैं जब आश क्लामेट के पास पहुंचता है तो वो अपने लगजरी के साथ बैटल कर रहा हुता है और उसके अपोनेट ट्रेनर को बड़ी आसानी से हरा देता है और यहाँ पर बहुत सालों बाद हमें क्लामेट रिटन देखने के लिए मिला है और यहाँ पर लगजरी और पीकेचु जो की एक दूसरे से मिलते हैं और आश भी क्लामेट से मिलके बहुत ज़ादा खुश था और क्लामेट बताता है कि तुम्हारा नेक्स्ट अपोनेट जो की बहुत ज़ादा पाउरफुल है और यहाँ पर आश अपने पोकीमान से इंट्रीज कराता है और ड्रागनेट को तुम देख सकते हो और ड्रागोविश तो भाई हर बार आश को अपने मूँ में डाल लीता है और क्लामेट अपने पोकीमान को निकालता है जहाँ पर उसका बनल भी डिगर भी बन चुका था और यह बहुत जाद अच्छी बात है कि क्लामेट की पोकीमान भी इवाल हो चुके हैं और यहाँ पर पोकीमान से निकलते ही आश का फारफेच जो की अटैक की प्रैक्टिस करने लग गया था और यह बहुत अच्छा पोकीमान है आश का और ड्रागोविश फारफेच को दीख रहा था शायद उसे कुछ खाने की चीज लगी थी इसलिए वो फारफेच की तरफ तीजी से भाग की गया और उसकी जो डंडी थी उस अपने मुह में डाल लिया था जैसे तैसे करके क्लैमेंट और आश ने मिलके उसकी डंडी निकाल दी थी और Ash ने अपने Galarian Farfetch और साथ ही में Fossil Pokemon Dragowish के बारे में भी Clement को बताया और उसके बारे में Clement को अच्छे से नहीं पता था Like Ash को Dragowish ने पकड़ के रखा था और जैसे ही वो चीज देखा तो Dragowish तेजी से भाग के गया था यह सीन बहुत जादा funny था और भाई इसके बाद तो तुम सभी को पता ही है और यहीं चीज ड्रैगowish ने वापस की जहां पर वो सरफेज के पास जाकर वापस इसकी डंडी मुह में डाल लिया था और अगर मैं सरफेज को फारफेज बोल रहा हूँ तो मुझे माफ करना और इस बार तो Dragowish इसे छोड़ी नहीं रहा था और सरफेज काफी कोशिश कर रहा था उसे हटाने की और पता नहीं Dragowish कौन से खयालों में डूबा हुआ था और यहाँ पर सरफेज अपनी अटैक की प्रैक्टिस कर रहा था इसलिए उसे बहुत अच्छा चांस मिला और यहाँ पर इससे ब्लास्ट हो जाता है जिससे सरफेज भी एक साइड गिर जाता है और Dragowish भी और इस अटैक की विज़ए से दोनों ही पोकी मॉन फेंट हो जात और यहाँ पर क्लैमेट जो की एक साइनिस्ट है साइंटिस्त है जो की सरफेज के ऊपर रिसेघ कर सकता है और यहाँ पर भाई की सइस की वापस तारीफ करने लग गया और काफी पर Go और Bonny आजाते हैं और यहाँ पर यह अग दूसरे से इंटिड्यूस कराते हैं जहाँ पर Clement Go से मिलता है और Go Clement से मिलकर कहता है कि तुम एक बहुत ज़्यादा कमाल के इन्वेंटर हो और यहाँ पर Clement Edge के Pokemon को देख चुका था अब यहाँ पर Bonnie Ash के सारे ने Pokemon से मिलती है और वो Dragowish के साथ बहुत जादा मज़े करती है और पहले मुझे Ash के Dragowish बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था पर आज कल यह मुझे अच्छा लगता है और इस बार Clement ने अपने device की मदद से सरफेज को वापस एक attack करने के लिए कहा था और Ash को तुम देख सकते हो भाई वो कितना खुश है और यहाँ पर जो robot के पास जंडे थे वो Ash उनसे ले लेता है अब यहाँ पर वो सरफेज के साथ रहेगा तो सरफेज एक दम अच्छे सा attack कर पाएगा सो यह दोनों मेलकर सरफेज अपने attack के लिए वापस कोशिच करता है और इस बार सरफेज का attack successfully हो जाता है जो कि काफी अच्छी बात थी और यहाँ पर इस attack का नाम था meteor assault और इसे सीखने के लिए यहाँ पर Clement ने कुछ machine लगाई थी जिससे वो सरफेज की movements को देख सके और साथ ही में जो उसकी power थी वो अपने stick से उसे छोड़ सके जिससे एक नए attack बन सकता है और इसलिए Ash न अपने ट्रैगोविश को वापस निकाला था जिससे वो इस पर वापस एक बर experiment कर सके और एक बर फिर से सरफेज इस attack को यूज करता है जो कि सिब गलारियन सरफेज ही से यूज कर सकते हैं बेसिकली यहाँ पर सरफेज ने अपने power का यूज किया बट यह power बहुत जादा थी इसलिए यहाँ पर यह सब कुछ ब्लास्ट हो जाता है और यहाँ पर तुम सब के धोबडे देख सकते हो भाई जल चुके हैं और यहाँ पर goka bimoo ब्लास्ट हो गया और बहुत जादा मज़ा आया इससे देखकर अलगी सकून मिला है दिल में ओके थोड़ा जादा हो गया सुगाइस इसके बाद यहाँ पर यह बहुत जादा फणी सीन था थोड़ी देर बाद यहाँ पर go हुश्यार बनने के कुशिश करता है और एक बाइसाइकल का एक्जामपल देकर क्लैमेंट को कुछ समझाता है तब ही यहाँ पर आश बताता है कि वो द्रैसना के साथ अपने ड्रागोविश और सर्फेज को इस्तमाल करेगा और यहाँ पर लुकारियो ड्रिगर भी के साथ प्रैक्टिस कर रहा था और यहाँ पर गू कहता है दोनवे ड्रागन टाइप पोकीमान सोंगे तो काफी अच्छा होगा इसके बाद हमें क्लैमेंट की एक बैटल देखने के लिए मिलती है आश के साथ अब यहाँ पर ड्रैकोविश अचानक से सर्फेज के पास चला जाता है वो स्टिक को खाने के लिए और पीछे से लगजरे आता है और यहाँ पर सर्फेज के जो अटैक था वो पूरी तरह से चार्ज हो जाता है और वो लगजरी को लग जाता है जैसे कि यह सर्फेज के एक नया अटैक था इसलिए यह बहुत पावर्फुल था और तुम यहाँ पर देख सकते हो इसकी पावर और इसके बाद यहाँ पर लग्जरी फेंट हो जाता है जिसे गुडरा ने बहुत मैनेस से हराया था और यहाँ पर हमारे सरफेच ने एक ही अटैक से इसका कमाल कर दिया और भाई यह बहुत जादा स्ट्रॉंग अटैक था फिर यहाँ पर क्लैमेट अपने दूसरे पोकेवान को चूस करता है जो कि होता है ड्रीगर भी और यहाँ पर आश अपना ड्रागोविश को चूस करता है और ड्रागोविश ने अपना नया अटैक सीका है जो कि ये ड्रागन रश और ये बहुत जादा स्ट्रॉंग था और इस एक अटैक से वो ड्रिगर भी को भी फेंट कर देता है अब तुम दीख सकते हो आश के पोकिमान कितने जादा पाउरफुल हैं जिनोंने अपने एक एक अटैक से इन दोनों को फेंट कर दिया और दोनों पोकिमान ने नया अटैक सीके थे और यहाँ पर Clamete ने आप यहीं की काफी मदद की बैटल्स में Clamete की मदद से आपकी बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो चुकी थी और यहाँ पर dhragovish ने वापस आपको मुंहें डाल दिया अब यहाँ पर मुझे Ash के सरफेच और ड्रागविश का behavior काफी है तक Heracross और Bulbasaur जैसा लग रहा है जैसे कि Bulbasaur बहुत जादा mature था एकदम सरफेच की जैसे और इसके बाद हमें द्रैसना दीखने के लिए मिलती है और यहाँ पर Wixdrom क्या कर रहा है क्या यह द्रैसना पर लाइम मार रहा है जोक सपाट गाईस इसके बाद हमें द्रैसना के कुछ कूल से पोकीवान दिखाये जाते हैं जो कि बहुत जादा strong है और जादा तर ड्रैगन टाइप जैसे कि हमें यहाँ पर कुछ flashback दीखने के लिए मिले थे भाई एक भी flashback में उन लोगों ने सरीना को नहीं दिखाया इवेन जो footage थी उसमें भी नहीं गाईस सरीना से तुम्हें क्या दिखके थे पोकीवान कमपनी क्यों नहीं दिखा रहे हो उसे लड़कियों के मामने क्याएगी के लिए सो गाईस आज के लिए बस इतना ही और अगर तुम्हारे जो doubts है तुम मुझे comments में पूछ सकते हो सो मैं मिलता हूं तुम्हें अगली वीडियो में until then peace out भाई